Isostasy समस्थितिकी एक अवधारणा है जो यह बताती है कि बड़ी स्थलाकृतिक विशेषताएँ या स्थलाकृतिक स्वरूप एस्थेनोस्फीयर पर प्रभावी रूप से तैरते हैं। यह अवधारणा आर्किमिडीज के सिद्धांत का पालन करती है। सरल शब्दों में यह वह अवधारणा है जिसके द्वारा पृथ्वी की क्रस्ट आर्किमिडीज के हाइड्रोस्टेटिक्स के नियम का पालन करते हुए सघन मेंटल पर तैरती है। एक संतुलन स्थिति बनाने के लिए मोटी अधिक उत्प्लावक क्रस्ट, जिसे हम महाद्वीपीय क्षेत्र कहते हैं, पतले सघन क्रस्ट यानी महासागरों के नीचे की तुलना में स्थलाकृतिक रूप से ऊँची होती है। यदि आपने कभी नाव का उपयोग किया है तो आपने देखा होगा कि जैसे ही आप तीन चार लोग नाव में बैठते हैं, नाव पानी में नीचे की ओर बैठ जाती है और बाहर निकलते ही ऊपर उठ जाती है। लिथोस्फीयर यानी स्थलमंडल ठीक इसी तरीके से व्यवहार करता है। यदि लिथोस्फीयर में एक बड़ा द्रव्यमान जोड़ा जाता है तो अंतर्निहित एस्थेनोस्फीयर उस क्षेत्र से पार्श्व रूप से दूर होकर बसने वाले लिथोस्फीयर के लिए जगह बना देता है। यह अवधारणा कि स्थलमंडल एस्थेनोस्फीयर पर तैरते हुए संतुलन में है, Isostasy कहलाता है और बदलते बोझ के जवाब में होने वाली ऊर्ध्वाधर गति को आइसोस्टेटिक समायोजन कहते हैं। समस्थिति की अवधारणा को हम इस रूप में भी समझ सकते हैं कि पृथ्वी के दृढ़ या कठोर स्थलमंडल और द्रव एस्थेनोस्फीयर के बीच गुरुत्वाकर्षण संतुलन की स्थिति को समस्थितिकी कहा जाता है। टेक्टोनिक प्लेट्स उनके नीचे स्थित अनुपटल पर या उसमें तैरती है और जिस ऊंचाई तथा जिस गहराई पर यह टेक्टोनिक प्लेट्स तैरती है, इस ऊंचाई और गहराई का निर्धारण प्लेट्स की मोटाई और घनत्व द्वारा होता है। डियर लर्नर्स, इस वीडियो को देखने के बाद आप जान जाएँगे कि स्थलमंडल की विशाल दृढ़ एवं कठोर प्लेट्स क्यों एस्थेनोस्फीयर पर तैरती है। पृथ्वी सतह पर भिन्न-भिन्न ऊंचाई वाले स्थल रूप किस तरह से संतुलन बनाए रखते हैं और इस संतुलन में घनत्व, डेंसिटी, द्रव्यमान, मास, वॉल्यूम, आयतन, गुरुत्व बल, ग्रेविटी और उत्प्लावन बल, ब्यूएंट फोर्स की क्या भूमिका होती है। आप यह भी जानेंगे कि किस तरह से प्लेट विवर्तनिकी, अपरदन, निक्षेपण और हिमानियों का बनना एवं पिघलना समस्थितिकी में असंतुलन उत्पन्न कर देते हैं। घनत्व और संवहन प्रक्रिया को समझने के लिए इस चित्र को देखिए। इसमें एक लैंप है और इस लैंप में ऊर्जा का स्रोत यहाँ पर है।
और इस लैंप में जो द्रव पदार्थ है वो ताप की प्राप्ति पर किस तरह से गति करता है उसको दिखाया गया है। आप देखेंगे कि लैंप के सबसे ऊपरी भाग में जो पदार्थ है, जो फ्लूइड है, वह जो लैंप के नीचे जो बॉटम पर यानी सतह पर जो पदार्थ हैं उसकी तुलना में ठंडा है। आपको ये मालूम है कि जो पदार्थ गर्म होता है उसका घनत्व ठंडे पदार्थ की तुलना में कम होता है। आप इसको इस तरह से भी समझिएगा कि ठंडे पदार्थ का घनत्व गर्म पदार्थ की तुलना में अधिक होता है। जब कोई भी पदार्थ गर्मी पाकर या ताप की प्राप्ति पर गर्म होता है तो उसमें विद्यमान मॉलिक्यूल्स फैलते हैं, अर्थात उन मॉलिक्यूल्स के बीच जो स्थान है वह बढ़ता रहता है, फलतः उस पदार्थ की डेंसिटी कम होती जाती है। ठीक इसी प्रकार से जब वह गर्म पदार्थ ऊपर उठता है, उसका घनत्व कम होने के कारण, तो जैसे जैसे वो ऊपर उठता है ठंडा होता जाता है और ठंडा होने के कारण उसमें विद्यमान जो मॉलिक्यूल्स हैं वो पुनः पास-पास आते हैं और उसके घनत्व को बढ़ा देते हैं। यह घनत्व का अंतर बड़ा ही महत्व का है, क्योंकि कम घने पदार्थ या कम घने सब्सटेंस की जो प्रवृत्ति होती है वो हमेशा ऊपर उठने की होती है, उसका प्रवाह ऊपर मुखी होता है, जबकि अधिक घना पदार्थ जो है उसकी प्रवृत्ति नीचे की ओर यानी बॉटम की ओर बैठने की होती है या डूबने की होती है। इसको मैं अधोमुखी प्रवाह भी कह सकता हूं। तो आप इसको इस रूप में समझिएगा कि कम घना पदार्थ हमेशा ऊपर की ओर प्रवाहित होता है और अधिक घना पदार्थ हमेशा नीचे की तरफ प्रवाहित होने की प्रवृत्ति रखता है। और इस मोशन को यानी इस गति को ताप और गुरुत्व बल संचालित नियंत्रित करते हैं। आइए अब हम घनत्व की जो संकल्पना है उसको समझते हैं। घनत्व किसी भी पदार्थ की एक महत्वपूर्ण विशेषता होती है। घनत्व किसी पदार्थ के द्रव्यमान, मास और आयतन, वॉल्यूम से संबंधित है। किसी पदार्थ के घनत्व के मापन में यह गणना की जाती है कि किसी दिए गए आयतन की इकाई में द्रव्यमान या सांति की उपस्थिति कितनी है। किसी पदार्थ के प्रति इकाई आयतन में जब द्रव्यमान की उपस्थिति अधिक होती है तो उस पदार्थ का घनत्व अधिक होता है।
ठीक इसी प्रकार से जब किसी पदार्थ के प्रति इकाई आयतन में द्रव्यमान की उपस्थिति कम होती है तो उस पदार्थ का घनत्व कम होता है। इसको हम सूत्र के द्वारा भी अभिव्यक्त कर सकते हैं। Density is a function of mass and volume of substance, अर्थात घनत्व इज इक्वल टू मास यानी द्रव्यमान या संहति को जब हम उस पदार्थ के आयतन से भाग देते हैं, डिवाइड करते हैं, तो हमें उस पदार्थ की डेंसिटी यानी घनत्व प्राप्त होता है। शॉर्ट में घनत्व के मापन का जो सूत्र है वह है D is equal to M divided by V। गुरुत्व बल पदार्थ के घनत्व के आधार पर उस पदार्थ के दिए गए आयतन के भार को नियंत्रित करता है, यानी अधिक घनत्व वाले पदार्थ का भार भी अधिक होता है और कम घनत्व वाले पदार्थ का भार यानी वजन, वेट कम होता है। आपको मालूम है कि पृथ्वी का आंतरिक भाग परतों के रूप में है और प्रत्येक परत की अपनी भौतिक और रासायनिक विशेषताएं हैं जो अपने आप में विशिष्ट हैं। साथ ही ये सभी परतें घनत्व के अनुसार विन्यासित हैं। All layers are arranged according to the density. यदि हम पृथ्वी के आंतरिक भाग की इन परतों को रासायनिक संगठन के आधार पर देखें तो हम पाते हैं कि जो क्रस्ट है, भूपर्पटी है, उसमें भी जो महाद्वीपीय भूपर्पटी है वो ग्रेनाइटिक है और उसका जो संगठन है वो फेल्सिक है। तो महासागरीय भूपर्पटी बेसाल्टिक है और उसका संगठन मैफिक है। भूपर्पटी के नीचे अनुपटल है, मेंटल, जो सिलिकेट जो मिनरल्स हैं उनसे बना है। कहने का मतलब यह है कि अनुपटल सिलिकेट समृद्ध पदार्थों से युक्त है। अनुपटल अर्थात मेंटल के नीचे यानी 2900 किलोमीटर की गहराई से 6371 किलोमीटर की गहराई तक कोर यानी भूक्रोड का विस्तार है और यह भूक्रोड रासायनिक संगठन की दृष्टि से आयरन, निकल और अल्प मात्रा में सल्फर से युक्त है।
यदि हम पृथ्वी के आंतरिक भाग की परतों को उनकी भौतिक विशेषताओं और बिहेवियर, व्यवहार के आधार पर विभाजित करें तो हम पाते हैं कि जो स्थल मंडल है, जिसमें महाद्वीपीय भूपर्पटी, महासागरीय भूपर्पटी और अनुपटल का सबसे ऊपरी भाग शामिल है, यह लिथोस्फीयर ब्रिटल है, ठोस है, अर्थात दृढ़ है और यह टुकड़ों में बटा हुआ है। स्थलमंडल के ठीक नीचे एस्थोनोस्फीयर है जो प्लास्टिक अवस्था में है। एस्थोनोस्फीयर के जस्ट नीचे मेसोस्फीयर है जो रिजिड यानी ठोस है और मेसोस्फीयर के नीचे यानी लगभग 2900 किलोमीटर की गहराई के बाद 5155 किलोमीटर की गहराई तक आउटर कोर यानी बाह्य भूक्रोड़ का विस्तार है जो कि द्रव अवस्था में है और उसके नीचे पृथ्वी के केंद्र तक यानी 6370 या 6371 किलोमीटर की गहराई तक आंतरिक भूक्रोड़ का विस्तार है और यह ठोस अवस्था में है। अब यदि इन परतों की हम घनत्व को देखें तो हम पाते हैं कि महाद्वीपीय भूपर्पटी का घनत्व 2.7 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, तो महासागरीय भूपर्पटी का घनत्व 3.3 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। ऊपरी जो अनुपटल है उसका घनत्व 3.9 ग्राम, तो निचला जो अनुपटल है उसका 5.0 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। बाह्य भूक्रोड़ का घनत्व 9.9 से 12.2 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, तो आंतरिक भूक्रोड़ का घनत्व 12.9 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। तो इस तरह से हम पाते हैं कि जैसे जैसे हम पृथ्वी के ऊपरी भाग से गहराई की ओर यात्रा करते हैं, पृथ्वी के आंतरिक भाग में विद्यमान पदार्थों का घनत्व उत्तरोत्तर बढ़ता जाता है। हमारा जो स्थलमंडल है उस पर हमें मुख्य रूप से दो प्रमुख उच्चावची स्वरूप देखने को मिलते हैं। एक ओर तो ऊंचे उठे हुए महाद्वीप हैं, तो दूसरी ओर जल में डूबे हुए महासागरीय बेसिन हैं। जब हम एक महासागरीय बेसिन का अनुप्रस्थ काट देखते हैं तो हम पाते हैं कि महासागरीय बेसिन के धरातल पर हमें जो उच्चावची स्वरूप देखने को मिलते हैं उनमें महाद्वीपीय मग्न तट, महाद्वीपीय ढाल, महाद्वीपीय उभार, वित्तलीय मैदान और कटक, मध्य महासागरीय कटक, उभार और दरार या भ्रंश घाटियाँ, महासागरीय विभंग क्षेत्र, महासागरीय द्वीप, समुद्री पर्वत, गुयोट्स और महासागरीय खाइयाँ हमें देखने को मिलती है।
यदि हम जो पैसिव कॉन्टिनेंटल मार्जिन है, पैसिव कॉन्टिनेंटल मार्जिन महाद्वीप और महासागर के मिलन वाले वे संक्रमण क्षेत्र हैं जो किसी प्लेट किनारे से बहुत दूर स्थित होते हैं। और इस पैसिव कॉन्टिनेंटल मार्जिन पर जो हमें उच्चावची स्वरूप महासागर के धरातल पर देखने को मिलते हैं, उनमें कॉन्टिनेंटल शेल्फ, महाद्वीपीय मग्न तट, कॉन्टिनेंटल स्लोप, महाद्वीपीय ढाल, कॉन्टिनेंटल राइज, महाद्वीपीय उभार, अबिसल प्लेन, वितलीय मैदान और जो मध्य महासागरीय कटक और जो दरार और भ्रंश घाटियाँ हैं वो हमें देखने को मिलती है महासागर के बीच में। यदि हम कन्वर्जेंट एक्टिव कॉन्टिनेंटल मार्जिन पर इन उच्चावची स्वरूपों को देखें तो हमें पता चलेगा कि कन्वर्जेंट एक्टिव कॉन्टिनेंटल मार्जिन वो होते हैं जो प्लेट विवर्तनिकी की दृष्टि से सक्रिय होते हैं। अर्थात जब कोई महासागरीय प्लेट महाद्वीपीय प्लेट से अभिसरित होती है या उससे मिलती है तो अधिक घनत्व वाली महासागरीय प्लेट का कम घनत्व वाली महाद्वीपीय प्लेट के नीचे क्षेपण यानी सबडक्शन होता है। इस वजह से जो कन्वर्जेंट एक्टिव कॉन्टिनेंटल जो मार्जिन है वहाँ पर हमें महाद्वीपीय मग्न तट देखने को मिलेंगे, महाद्वीपीय ढाल देखने को मिलेंगे, लेकिन वहाँ से हमें महाद्वीपीय जो उभार है और जो वितलीय मैदान है वो हमें देखने को नहीं मिलेंगे। और महाद्वीपीय ढाल के जस्ट बाद हमें जो महासागरीय खाइयाँ हैं वो देखने को मिलती है। आप जानते हैं कि इस पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के लगभग सत्तर दशमलव आठ प्रतिशत भाग पर महासागरीय भागों का अर्थात जलीय भाग का विस्तार है, जबकि शेष उनतीस पॉइंट दो प्रतिशत भाग पर महाद्वीपीय भागों का विस्तार है। इस चित्र में आप देख रहे हैं कि पृथ्वी की जो क्रस्ट है उसके ऊंचाई अर्थात उसके उच्चावचीय जो स्वरूप हैं उसकी प्रोफाइल को दिखाया गया है। यदि आप देखें तो आप पाएँगे कि पृथ्वी के जो महाद्वीपीय भाग है उनकी औसत ऊंचाई समुद्र तल से लगभग 840 मीटर है और इस पृथ्वी के स्थलीय भागों पर सबसे ऊंचा स्थान माउंट एवरेस्ट जो नेपाल देश में है वह समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचा है। इसी प्रकार जो महासागरीय भाग हैं उनकी औसत गहराई तीन हज़ार सात सौ उनतीस मीटर है, जबकि महासागरीय भागों में जो सबसे गहरा भाग है वह मैरियाना ट्रेंच के नाम से जाना जाता है और उसकी जो गहराई है वह समुद्र तल से ग्यारह हज़ार बाईस मीटर है।
इसको आप इस रूप में भी समझ सकते हैं कि यदि मेरियाना गर्त में आप माउंट एवरेस्ट को डुबोगे तो माउंट एवरेस्ट पानी में तीन किलोमीटर की गहराई तक डूबा हुआ रहेगा। आइए अब हम महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट की कुछ प्रमुख विशेषताओं का अध्ययन करते हैं, क्योंकि इन दोनों ही क्रस्ट की विशेषताएँ अपने आप में विशिष्ट हैं और ये विशेषताएँ हमें समस्थिति को समझने में सहायता करती है। ओशनिक जो क्रस्ट है वो गैब्रोइक चट्टानों से बनी है और इसकी जो संरचना है वो स्तरीय है, लेयर्ड स्ट्रक्चर है महासागरीय क्रस्ट का। और इस स्तरीय संरचना में सबसे ऊपर जो परत होती है वो सेडिमेंट्स या तलछट की होती है। उसके नीचे पिलो लावाज की परत पाई जाती है। पिलो लावाज के नीचे शीटेड डाइक्स की परत विद्यमान होती है और शीटेड डाइक्स के नीचे लगभग सात किलोमीटर की गहराई तक गैब्रो इंट्रूजन्स की परत पाई जाती है और सात किलोमीटर से सौ किलोमीटर के बीच जो महासागरीय क्रस्ट है उसमें अल्ट्रा बेसिक रॉक्स पाई जाती है। यदि हम महासागरीय जो क्रस्ट है उसकी तुलना महाद्वीपीय क्रस्ट से करें तो हम पाते हैं कि महाद्वीपीय क्रस्ट ग्रेनाइटिक चट्टानों से बनी है और इसके सबसे ऊपरी भाग पर सेडिमेंट्स यानी अवसादों की एक परत पाई जाती है, लेकिन उसके पश्चात लगभग 30 किलोमीटर की गहराई तक इसका जो बेस है वो ग्रेनाइटिक है, ग्रेनाइटिक बेसमेंट के रूप में विद्यमान है और 30 किलोमीटर से 100 किलोमीटर की गहराई तक कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट है उसमें भी अल्ट्रा बेसिक रॉक्स पाई जाती है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट कम घनी है, इसका घनत्व महासागरीय क्रस्ट की तुलना में कम है और जो महाद्वीपीय क्रस्ट है उसका घनत्व 2.7 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। इसकी औसत मोटाई 30 किलोमीटर है और यह समुद्र तल से ऊँची उठी हुई है और इसकी जो औसत ऊंचाई है वह लगभग 840 मीटर या 0.84 किलोमीटर है। दूसरी ओर महासागरीय क्रस्ट अधिक घनत्व वाली है, इसका घनत्व 3.3 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। इसकी औसत मोटाई जो है, थिक थिकनेस जो है वह 7 किलोमीटर है और यह समुद्र तल से नीचे विद्यमान है और इसकी जो औसत गहराई है वो 3.7 किलोमीटर है। आइए अब हम उत्प्लावन बल के बारे में जानेंगे। किसी तरल पदार्थ में डूबी वस्तुओं पर उत्प्लावन एक महत्वपूर्ण बल है।
उत्प्लावन एक डूबी हुई वस्तु पर ऊपर की तरफ लगाया जाने वाला द्रव का दबाव या बल है, जो निमज्जित या डूबी हुई वस्तु के भार के विपरीत और वस्तु द्वारा विस्थापित किए जा रहे द्रव के भार के बराबर होता है। यदि हम किसी वस्तु को द्रव से भरे पात्र में डुबोते हैं और यदि वह वस्तु निमज्जित रहती है तो आप देखेंगे कि पात्र के नीचे निमज्जित वस्तु का दाब उसके शीर्ष भाग के दाब से अधिक होगा। दाब में यह अंतर वस्तु को ऊपर की ओर धकेलता है, क्योंकि तरल के ऊपरी शाही भार के परिणाम स्वरूप गहराई बढ़ने पर दबाव बढ़ता जाता है। इस बल की मात्रा या परिमाण पात्र के ऊपरी और निचले भाग में दाब के अंतर के समानुपाती होती है और विस्थापित द्रव के भार के समतुल्य भी होती है। यही कारण है कि किसी वस्तु का घनत्व उस द्रव के घनत्व से अधिक होने पर वह वस्तु द्रव में डूब जाती है। इस अवधारणा को आर्किमिडीज के सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता है और यह सिद्धांत हवा में और पानी में मौजूद वस्तुओं पर लागू होता है। यह सिद्धांत मेंटल यानी अनुपटल पर तैर रही, फ्लोटिंग कर रही क्रस्ट यानी भूपर्पटी पर भी लागू होता है, जिसे विशेष रूप से Isostasy या समस्थितिकी कहा जाता है। घनत्व किसी वस्तु और उसके आसपास डूबे हुए द्रव के बीच उत्प्लावकता के प्रभाव को नियंत्रित करने वाला कारक है। वस्तु और द्रव के घनत्व में जितना अधिक अंतर होता है, उत्प्लावन बल उतना ही शक्तिशाली होता है, फलतः वस्तु उस द्रव से उतनी ही अधिक ऊंची उठी रहती है। ठीक इसके विपरीत वस्तु और द्रव के घनत्व में जितना कम अंतर होगा, उत्प्लावकता बल उतना ही कमजोर होता है, फलतः वस्तु उस द्रव से उतनी ही कम ऊंची उठी रहती है। इस चित्र में एक घन मीटर के ओक लकड़ी के टुकड़े को पानी में डुबोया गया है। इस टुकड़े का घनत्व 750 किलोग्राम प्रति घन मीटर तथा जल का घनत्व 1000 किलोग्राम प्रति घन मीटर है, अर्थात ओक का घनत्व पानी के घनत्व का 75% है। ऐसी स्थिति में ओक के इस टुकड़े का 0.75 मीटर भाग पानी में डूबा हुआ और 0.25 मीटर भाग पानी से ऊपर उठा हुआ रहेगा, अर्थात ओक के टुकड़े का 75% भाग जल में तथा 25% भाग जल से ऊपर रहता है। ऐसा इसलिए होता है कि ओक का घनत्व जल के घनत्व का 75% है, इसलिए ओक का 75% भाग जल में डूबा हुआ रहता है।
जल में इस ओक के टुकड़े का आधार यानी बेस उस बिंदु पर होगा जहाँ इस टुकड़े का दाब और जल का दाब बराबर हो जाता है। इसे समान दाब का स्तर कहते हैं, the level of equal pressure. यहाँ हमने अलग-अलग घनत्व के लकड़ी के ब्लॉक्स को जल में डुबोया है। समस्थितिकी यानी Isostasy स्पष्ट रूप से हमें दिखाती है कि कम घनत्व वाले पदार्थ अधिक ऊंचे और अधिक घनत्व वाले पदार्थ कम ऊंचे होते हैं। इस चित्र में बालसा का घनत्व जल के घनत्व का मात्र तेरह प्रतिशत है। इस कम घनत्व के कारण बालसा जल के ऊपर सर्वाधिक ऊंचा उठा हुआ है। कारण कम घनत्व के कारण इसका तेरह प्रतिशत भाग जल में डूबा हुआ है, जबकि सत्यासी प्रतिशत भाग जल से ऊपर उठा हुआ है। ठीक इसके विपरीत रोजवुड का घनत्व जल के घनत्व का अट्ठासी प्रतिशत है। फलतः रोजवुड का अट्ठासी प्रतिशत भाग जल में डूबा हुआ है और मात्र बारह प्रतिशत भाग जल के ऊपर उठा हुआ है। स्पष्ट है कि द्रव्य और जो पिंड उस द्रव्य में डूबा हुआ है के घनत्व में जितना अधिक अंतर होता है, उत्प्लावन बल उतना ही शक्तिशाली होता है और वह पिंड उतना ही ऊंचा उठा हुआ रहता है। इसके विपरीत घनत्व में अंतर जितना कम होता है, उत्प्लावन बल उतना ही कमजोर होता है और वह पिंड उतना ही कम ऊंचा होता है। इस चित्र में ओक के विभिन्न आयतन वाले टुकड़ों को, जिनका घनत्व एक समान अर्थात 750 किलोग्राम प्रति घन मीटर है, को जल में डूबा हुआ दिखाया गया है। आपको मालूम है कि ओक का घनत्व जल के घनत्व का 75% है। इस कारण से प्रत्येक ब्लॉक या टुकड़े का 75% भाग जल में और 25% भाग जल के ऊपर उठा हुआ रहता है, यद्यपि उनका आयतन अलग-अलग है। उदाहरण के लिए यदि पहला ब्लॉक 2 मीटर ऊंचाई का है तो उसका 75% भाग अर्थात 1.5 मीटर भाग जल में डूबा हुआ रहेगा और 0.50 मीटर भाग जल के ऊपर उठा हुआ रहेगा। और एग्जाम्पल के लिए यदि चौथा टुकड़ा जो सबसे लास्ट में दाईं तरफ है, यदि उसकी ऊंचाई 1 मीटर है तो उसका 0.75 मीटर भाग जल में डूबा हुआ रहेगा और 0.25 भाग जल के ऊपर रहेगा। कहने का तात्पर्य है कि आयतन अलग-अलग होने के उपरांत भी चूंकि ओक लकड़ी का घनत्व समान है, इस वजह से हर स्थिति में 25% भाग जल के ऊपर उठा हुआ तथा 75% भाग जल में डूबा हुआ रहता है।
इस उदाहरण में आप देख सकते हैं कि सीसा का एक ब्लॉक है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई एक मीटर है। इसका घनत्व 11340 किलोग्राम प्रति घन मीटर और भार यानी वेट 25000 पाउंड है। अब तुला मशीन पर इसके भार के बराबर जिस लकड़ी के ब्लॉक को रखा गया है उसकी लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई दो दशमलव चार सात तीन मीटर है। स्पष्ट है कि भार बराबर होने पर जिस पिंड का घनत्व कम होता है उसका आयतन अधिक होता है। आपको मालूम है कि महासागरीय क्रस्ट बेसाल्टिक है और महाद्वीपीय क्रस्ट ग्रेनाइटिक है। आपको यह मालूम है कि महासागरीय क्रस्ट का घनत्व महाद्वीपीय क्रस्ट से अधिक है। इस उदाहरण में आप देख सकते हैं कि बेसाल्ट का एक ब्लॉक जो एक मीटर ऊंचा, लंबा एवं चौड़ा है के भार के बराबर जो ग्रेनाइट का ब्लॉक है वह एक पॉइंट जीरो पाँच मीटर लंबा, चौड़ा एवं ऊंचा है। इससे स्पष्ट होता है कि मेंटल में जिस गहराई पर क्रस्ट का भार बराबर हो जाता है उस गहराई से ऊपर कम घनत्व वाले भूखंडों का आयतन अधिक होता है। यही वजह है कम घनत्व और अधिक मोटाई वाले भूखंड अधिक ऊंचाई लिए हुए होते हैं और ये गहराई में भी उतने ही अधिक धंसे हुए भी होते हैं। इस उदाहरण में आप देख सकते हैं कि महासागरीय जल जिसका घनत्व एक दशमलव जीरो तीन ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है के नीचे अवसादों या तलछटों की परत है जिसका घनत्व दो दशमलव चार ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, जो महासागरीय जल के घनत्व से अधिक है। अवसादों की परत के नीचे बेसाल्ट की परत है जिसका घनत्व दो दशमलव नौ ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है और यह परत अवसादों की परत के घनत्व से अधिक घनी है। बेसाल्ट के नीचे मेंटल या अनुपटल है जिसका घनत्व तीन दशमलव तीन ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है और यह बेसाल्ट से अधिक घनत्व वाली है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जैसे जैसे हम ऊपर से गहराई की तरफ जाते हैं घनत्व बढ़ता जाता है और कम घनत्व की परत अधिक घनत्व वाली परत के ऊपर होती है। आप यह भी देख सकते हैं कि महासागरीय जल की परत चार किलोमीटर की गहराई तक, उसके नीचे अवसादों की परत एक किलोमीटर की गहराई तक और उसके नीचे बेसाल्ट की परत पाँच किलोमीटर की गहराई तक तथा उसके पश्चात मेंटल यानी अनुपटल की परत है।
दूसरी ओर महाद्वीपीय क्रस्ट, जिसका घनत्व दो दशमलव आठ ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है और जो ग्रेनाइटिक है और महासागरीय क्रस्ट से कम घनी है, की गहराई 35.2 किलोमीटर तक है। कम घनत्व और मोटाई अधिक होने के कारण यह जितनी ऊँची है उतनी ही इसकी जड़ें गहराई में भी है। घनत्व और मोटाई में इस अंतर के कारण ही महासागरीय क्रस्ट की तुलना में महाद्वीपीय क्रस्ट मेंटल में अधिक गहराई तक विद्यमान है। इसकी पुष्टि भूकंपीय तरंगों की पथ एवं गति संबंधी विशेषताओं से भी होती है। जो मोहो असांतत्य है, मोहो डिसकंटिन्यूटी है, उसकी गहराई महासागरीय क्रस्ट के नीचे कम तथा महाद्वीपीय क्रस्ट के नीचे अधिक है। इस डिसकंटिन्यूटी यानी असांतत्य में भूकंपीय तरंगों की गति अचानक बढ़ जाती है। इन दोनों ही डायग्राम के विवरण से स्पष्ट है कि पृथ्वी में संतुलन इस प्रकार से है कि भूभागों को ऊपर उठाने की प्रवृत्ति रखने वाली शक्तियाँ भूभागों को अवतलित यानी नीचे की ओर धंसाने वाली जो शक्तियाँ हैं उनको संतुलित करती है। समस्थितिकी ऊंचाई निर्धारित करता है। इसका मतलब साफ है कि क्रस्ट के विभिन्न हिस्सों का आधार पर दबाव बराबर होता है। इसलिए यदि क्रस्ट के प्रकार अलग-अलग घनत्व के हैं तो नीचे समान दबाव होने का मतलब है कि मोटाई यानी वॉल्यूम अलग-अलग होना चाहिए। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि समान दबाव का स्तर 50 किलोमीटर की गहराई पर है। चूँकि क्रस्ट के प्रकार अलग-अलग घनत्व के हैं, साथ ही उनकी मोटाई में अंतर होने के कारण महासागरीय क्रस्ट मेंटल में कम गहराई तक डूबी हुई है, जबकि महाद्वीपीय क्रस्ट अधिक गहराई तक डूबी हुई है। अब तक आप जान गए होंगे कि हमारी महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट मेंटल के ऊपर तैर रही है। मेंटल का उत्प्लावन बल क्रस्ट का तैरना संभव बनाता है। चूँकि मेंटल का घनत्व अधिक है, अतः कम घनत्व वाली क्रस्ट इस पर तैरती है। आप इस चित्र में देख सकते हैं कि महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट का मास और भार एक समान है, लेकिन घनत्व में अंतर के कारण अधिक घनी महासागरीय क्रस्ट महाद्वीपीय क्रस्ट की तुलना में कम स्थान घेरती है और इस कारण से वह महाद्वीपीय क्रस्ट से नीचे है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से पाँच किलोमीटर का जो ऊंचाई का अंतर है वो महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट के बीच आपको चित्र में दिखाई दे रहा है। ऐसा इसलिए होता है कि मास यानी कि द्रव्यमान समान होने पर भी यदि घनत्व में अंतर होता है तो आयतन में भी अंतर आ जाता है। आप इस चित्र में देख रहे हैं कि महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट समान गहराई तक मेंटल में डूबी हुई है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। भूकंपीय तरंगों के प्रमाणों के आधार पर जो मोहो डिसकंटिन्यूटी है, मोहो असंतात्य है, उसकी गहराई महाद्वीपीय एवं महासागरीय क्रस्ट के नीचे एक समान नहीं है।
आप इस चित्र में देख सकते हैं कि महाद्वीपीय क्रस्ट के नीचे मोहो की गहराई 35 किलोमीटर तथा महासागरों के नीचे 7 किलोमीटर है। ऐसा इसलिए है कि महाद्वीपीय क्रस्ट की मोटाई यानी थिकनेस अधिक है और ये जितनी ऊँची है इसकी जड़ें उतनी ही गहराई में भी है और महासागरीय क्रस्ट पतली है, थिन है और यह महाद्वीपीय क्रस्ट से नीची है और गहराई में इसका विस्तार लगभग 7 किलोमीटर तक ही है। जब हम आंतरिक भाग में गहराई की तरफ जाते हैं तो हमें महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट का मेंटल के ऊपर इस तरह का प्रारूप देखने को नहीं मिलता है, अर्थात मोहो डिसकंटिन्यूटी या मोहो असांतत्य एक सीधी रेखा के रूप में देखने को नहीं मिलती है। वस्तुतः हमें मोहो असांतत्य का यह प्रारूप देखने को मिलता है जो यह बताता है कि महाद्वीपीय क्रस्ट के नीचे मोहो की गहराई औसतन 35 किलोमीटर तथा ऊँचे पर्वतीय भागों के नीचे लगभग 70 किलोमीटर है। अर्थात महाद्वीपीय भाग समुद्र तल से जितने ऊपर उठे हुए हैं उतने ही वो समुद्र तल से नीचे गहराई में भी हैं। पर्वतीय क्षेत्र जितने समुद्र तल से ऊपर उठे हुए हैं उनकी जड़ें उतनी ही गहराई में भी है। दूसरी ओर महासागरीय क्रस्ट जल अवसादों और बेसाल्ट सहित औसतन 7 किलोमीटर की मोटाई लिए हुए है। अतः महासागरीय क्रस्ट के नीचे मोहो की गहराई 7 किलोमीटर ही है। इस तरह का संतुलन समस्थिति की समायोजन आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट कहलाता है। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि बाईं तरफ लेफ्ट साइड ओक लकड़ी का एक ब्लॉक है जिसका घनत्व जल के घनत्व का 75% है। इस वजह से इस ब्लॉक का 25% भाग जल के ऊपर तथा 75% भाग जल के अंदर डूबा हुआ है। अब यदि इस ब्लॉक के ऊपर एक शीशे का यानी लेड का एक ब्लॉक रख दिया जाए तो इसके घनत्व में वृद्धि हो जाती है। इस बढ़े हुए घनत्व के कारण लकड़ी के इस ब्लॉक का जल के ऊपर का और जल के भीतर का एक नया स्तर उत्प्लावन बल के कारण विकसित हो जाता है, जिसमें हम देखते हैं कि अब इस ब्लॉक का 75% से अधिक भाग जल के अंदर डूबा हुआ है और 25% से कम भाग जल के ऊपर है। इस नए समायोजन को समस्थिति की समायोजन आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट कहते हैं। हमारी क्रस्ट के संदर्भ में इस समस्थिति की समायोजन को देखते हैं। आप जानते हैं कि संपीड़न और तनाव द्वारा क्रस्ट के खिंचाव यानी कंप्रेशन और फैलाव के प्रभाव से स्थानीय क्रस्ट की मोटाई बदलती रहती है। जब दो प्लेटें अभिसरित होती है यानी कन्वर्जेंट होती है या दो विपरीत दिशाओं से एक ही दिशा में बल लगता है तो चट्टानों में भिंचाव या संकुचन या संपीड़न से वह अधिक मोटाई वाला हो जाता है और वह भाग ऊपर ऊंचाई की तरफ भी बढ़ता है और गहराई में नीचे की तरफ भी धंसता जाता है या अवतलित हो जाता है। इसी प्रकार से जब दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर जाती है या तनावमूलक बल से जब चट्टानें खींचती है तो वहाँ से क्रस्ट पतली हो जाती है, भ्रंश घाटियों का निर्माण हो जाता है। ऐसा होने पर वहाँ क्रस्ट की ऊंचाई भी कम हो जाती है और नीचे से उसकी जड़ें ऊपर की तरफ उठती जाती है। इस प्रकार से जब समुद्री लहरों द्वारा महाद्वीपीय मग्न तटों का अपरदन होता है तो वहाँ क्रस्ट पतली होती जाती है और नीचे उसकी जड़ों की गहराई भी कम होती जाती है। स्पष्ट है कि जब किसी भूभाग में नया भार या वेट जुड़ जाता है तो क्रस्ट नीचे की तरफ अवतलित यानी सबसाइड्स होती है और जब किसी भूभाग के ऊपर से भार हटता है तो क्रस्ट नीचे से ऊपर की ओर उठती है। विवर्तनिक तनाव के विपरीत अपरदन यानी कि erosion भार को यानी मास को पुनर्वितरित करता है और इसे एक क्रस्टल कॉलम से दूसरे क्रस्टल कॉलम में ले जाता है। आप इस चित्र में देख सकते हैं कि किसी क्षेत्र से भार को हटाने से क्रिस्टल ब्लॉक ऊँचा उठ जाता है, जबकि अपर्दित पदार्थ प्राप्त करने वाला क्षेत्र अतिरिक्त भार को प्राप्त करता है यानी एडिशनल वेट को वो गेन करता है तो वह अवतलित यानी नीचे की तरफ सिंक होता जाता है। सबसे बाएँ चित्र में आप देख सकते हैं कि संदर्भ बिंदु यानी रेफरेंस पॉइंट बिल्कुल बीच में है, सेंटर में है। इस क्रिस्टल ब्लॉक पर आप ऊँचे पर्वतीय क्षेत्र को भी देख रहे हैं जिसकी जड़ें मेंटल में अधिक गहराई तक धंसी हुई है। अगले चित्रों में आप देख सकते हैं कि समय के साथ होने वाले अपरदन से क्रिस्टल ब्लॉक के ऊपर से जैसे जैसे भार कम होता जाता है, समस्थितिक उत्थान यानी आइसोस्टेटिक अपलिफ्ट से वह संदर्भ बिंदु जो पहले केंद्र में था ऊपर की तरफ उठता जाता है। और जब एक समय ऐसा आता है कि संपूर्ण पर्वतीय क्षेत्र अपरदित हो जाता है तो वह संदर्भ बिंदु ऊपर सतह पर यानी सरफेस पर एक्सपोज अनावृत हो जाता है। अर्थात जो कायांतरित चट्टानें क्रस्ट के मध्य में बनी थी वो समय के साथ समस्थितिक उत्थान से सतह पर यानी सरफेस पर आ जाती है। आप इस चित्र में देखेंगे कि जब क्रस्ट पर हिमानियों का भार जुड़ता है तो क्रस्ट उस भार को कैसे संतुलित करती है।
आप देख सकते हैं कि जहाँ पर भी विशाल क्षेत्रों में हिमानियों का एकत्रण होता है, इस अतिरिक्त बाहर के क्रस्ट में जुड़ जाने से क्रस्ट धीरे-धीरे मेंटल में धंसती जाती है और संतुलन को बनाए रखती है। जब हिमानियों का पिघलना शुरू होता है तो क्रस्ट से ये बाहर हटना शुरू होता है और क्रस्ट इसके प्रति संतुलन स्थापित करने के लिए ऊपर उठती जाती है, जब तक कि संतुलन स्थापित नहीं हो जाता है। इसको समस्थैतिक पुनश्चलन, आइसोस्टेटिक रिबाउंड कहते हैं।